वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें Jansatta dot com, bell icon दबाकर पाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशंस।
देखिए, जो सीए की क्रिटिसिज्म वाली कंपनी थी, उसको आँख खोल करके भी और कान खोल करके भी देखना भी चाहिए और सुनना भी चाहिए कि सीए क्या था और क्यों था। आज जो है वो जो पीड़ित हैं, प्रताड़ित हैं, जिनको कोई रास्ता नहीं था, आज यही सीए उनकी एक तरह से ज़िंदगी की सुरक्षा की गारंटी बना है। और उनको ये भी कान खोल करके, आँख खोल के देख लेना चाहिए, जो इस पर सांप्रदायिकता का तड़का लगा रहे थे कि जो लोग वहाँ से आ रहे हैं उसमें कौन-कौन लोग हैं, क्या उसके लिए कोई जो पीड़ित हैं, प्रताड़ित हैं, उनके लिए कोई धर्म जाति की ए, का जो है वो सर्टिफिकेट मांगा गया था क्या? मुझे लगता है कि जो लोग भी अभी तक अफवाहों और आशंकाओं के माध्यम से गुमराह करने वाली जो गुमराह गुमराही गैंग था, जिस तरह से उसने सीए के समय और सीए को लेकर के पूरे देश में हाहाकार और हंगामा फैलाने की कोशिश की थी, कम से कम उन्हें शर्मिंदा होने की ज़रूरत है। और जो लोग इतनी बड़ी तादाद में आ रहे हैं, उनके सामने जो है वो नतमस्तक होकर के सलाम करना चाहिए कि आज भारत ने, भारत की सरकार ने, भारत के लोगों की मजबूत इच्छा शक्ति ने, नरेंद्र मोदी जी ने आज एक ऐसी व्यवस्था दूरदर्शी तरीके से पहले से कर रखी थी, जिसकी वजह से वो पीड़ित प्रताड़ित लोग सुरक्षित आ रहे आ रहे हैं।